एक्जाम सेंटर में जाने से पहले लड़कियों के कानूं से बाली और लड़कों के हाथों से कलावा का धागा निकलबा दिया जाता है और उसी सेंटर से बाहर आने से पहले 150 प्रिस्णों का पेपर लीख हो जाता है यह हमारे देश की कानून बिवेस्ता अर्थ बिवेस्ता आज किसान दिल्ली में परिशान है देश का यूबा हर जगा परिशान है फिलाल तो लखनो यूको गार्डन में धर्ना प्रदर्सन चली रहा है और बरार्ड़्सी में जो दिसंबर दोजार तेश को आठ हजार लेकपालों को नियुक्ति पत्र मिलना था वो भी नहीं मिला लोग बरार्णी में परिशान है लकनू में भी परिशान है हर जगा परिशान है लेकिन गॉर्रमेंट को इस चीज से कोई मतलब नहीं है उनको बस अपने राजनिती से मतलब है तो मेरा गॉर्णमेंट से सिर्फ यही निवेदर है कि केरपया करके राजनीति को साइड करें और देश के यूबा, बिरोजगार, जनता जो परेशान है केरपया उस पर थोड़ा फोकस करा जाए क्योंकि यदि देश का यूबा को नियाज नहीं मिलेगा, देश का यूबा नहीं बढ़ेगा, देश में रोजगार इतना जीरो लेविल पर रहेगा, तो देश का भविस कैसे सुद्रिएगा थोड़ा सा बिचार करें, थोड़ा सा टाइम निकल के यूबाओ के कैरियर पे भी फोकस करा जाए, क्यों उनके वफिस के साथ खिलबार करा जाता है कितने पेपर लीख हो रहे हैं, कितने बच्चों का सपना तूट रहा है, कितने बच्चे बिचारे मेहनस से पढ़ाई कर रहे हैं, घर की आर्थिक कंडिशन इतनी खराब होती कुछ लोगों के लेकिन फिर भी पढ़ाई करते हैं, क्यों क्योंकि सफल हो जाए भारा सरकार कुछ तो ऐसा कड़ा नियम निकालें, जिससे पेपर सही सलामत हो, पेपर में फेल हो जाना लोगों को सुकून मिल जाता है, कि ठीक है फेल हो गए, कुछ एजुकेशन हमारी या कुछ इस्टड़ी हमारी कंप्लीट नहीं थी, वो बंदा उसमें संतुष्ट हो हो जाए, तो हर युवाव का सपना तूट जाता है, उस पर बहुत बड़ा एफेक्ट पड़ता है, उसका माइंड पे सबसे ज़्यादा पिरवाब पड़ता है, क्यूंकि हमेशा माइंड याक जैसा नहीं होता है इस्टड़ी करने का, तो किर्पया करके थोड़ा देश का भविस, युवाव का भविस, उस पर भी ध्यान दीजिए, क्यूंकि देश का युवाव बढ़ेगा, तब ही इंडिया बढ़ेगा, और बाकी मेरे दोस्त, सारे लोग अपने पड़ाई पे फोकस करें, मेहने से पड़ाई करें, कि एक नेक दिन अच्छे सा सफल हो कि गॉवर्मेट सेक्टर नहीं भी मिलेगा, यह दिया पड़ लिए, तो आप अपना प्राइवेट सेक्टर में भी अच्छा केरियर बना सकते हैं, बाकी गॉवर्मेट देखते हैं, क्या डिसिजन लेती है, इस पेपर लीग पे, एक्जाम कराती है, यह कुछ और डिसिज की पड़ी है, यूवाओ के कैरियर की बिल्कुल भी नहीं पड़ी है, बाकी दोस्तों आप मेहने से पड़ाई करो, गॉवर्मेट क्या आप वहार देती हैं लोगों के लिए, क्या नड़ाई लेके आती है, क्या डिसिजन लेती है, बाकी फोकस करो अपने पड़ाई पे, जय हिल, जय बाराई!